अगर आपका भी अभी तक ration card बना हुआ नहीं है तो आप बहुत ही आसानी से ई केवाईसी वाला ration card घर बैठे ही ऑनलाइन मात्र 10 मिनट के अंदर अप्लाई कर सकते हैं। एक new ration card apply करते समय आपके पास में आधार कार्ड होना चाहिए। इसी के साथ में आप लोगों के पास में एक और कोई भी केवाईसी के लिए डॉक्यूमेंट्स होना चाहिए, जैसे कि voter ID card, PAN card, passport या फिर ड्राइविंग लाइसेंस। इसके बाद में जब आप लोग ऑनलाइन ration card apply करेंगे तो वहीं पर आप लोगों को फैमिली मेंबर्स के नेम को ऐड करने का भी ऑप्शन मिल जाता है। आपके परिवार में जितने भी फैमिली मेंबर हैं, सभी फैमिली मेंबर की डिटेल आप लोग बारी बारी करके वहां पर ऐड कर सकते हैं। और इस ration card को ऑनलाइन अप्लाई करने के लिए आपको ज़्यादा टाइम भी नहीं लगेगा, मात्र 10 मिनट के अंदर आप लोग इस ration card के लिए ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। जैसे ही आपका ration card बनके तैयार हो जाता है, आप लोग इसे ऑनलाइन ही डाउनलोड भी कर सकते हैं और डाउनलोड करने के बाद में आप लोग किसी भी राशन शॉप से अपना राशन प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए अब मैं आप लोगों को स्टेप बाय स्टेप सारा कुछ प्रोसेस दिखा देता हूँ।
सबसे पहले आपको अपने मोबाइल या फिर लैपटॉप के किसी भी ब्राउज़र को ओपन करना है और यहाँ पर आपको टाइप करना है एन एफ एस और इतना टाइप करने के बाद में सर्च कर देना है। सर्च करने के बाद में जो भी पहले नंबर पर आपको वेबसाइट दिखाई देगी, आपको एक बार यहीं पर क्लिक कर देना है और इसके बाद में आप लोग ration card की ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाएंगे। दोस्तों ये जो पोर्टल है ये All State ration card का एक ही पोर्टल है और इसी पोर्टल के माध्यम से आप लोग एक new ration card के लिए ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप लोगों को काफ़ी सारे ऑप्शंस देखने को मिल जाएंगे। नीचे की साइड में आप लोग देखेंगे तो आपको काफ़ी सारे स्टेट के नेम भी देखने को मिल जाएंगे। अब आप चाहें यहाँ से भी अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन अगर आप लोग चाहें तो डायरेक्ट भी यहाँ से अप्लाई कर सकते हैं, जिसके लिए आपको ऊपर के साइड में एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा साइन इन एंड रजिस्टर। इसके नीचे दो ऑप्शन मिलेंगे, पब्लिक लॉगिन और ऑफिशियल लॉगिन। तो आपको यहाँ पर पब्लिक लॉगिन वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। अब जैसे ही आप लोग यहाँ पर क्लिक करेंगे, आप लोगों के सामने कुछ इस तरह से पेज आ जाएगा। यहाँ पर आप लोगों को सबसे पहले तो इसका एक यूजर आईडी और पासवर्ड क्रिएट करना होगा और उसके बाद में आप लोग लॉगिन करके इसमें एक new ration card के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो यूजर आईडी और पासवर्ड क्रिएट करने के लिए यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, new user sign up here. तो आपको इसी वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद में आपके सामने कुछ इस तरह से पूरा फॉर्म ओपन हो जाएगा। सबसे पहले आपको यहाँ पर उस व्यक्ति का नाम एंटर करना है जिसके भी नाम से आप लोग एक new ration card apply करना चाहते हैं और आपको सेम टू सेम वही नाम एंटर करना है जो आपके आधार कार्ड पर है। इसके बाद में यहाँ से आपको अपने स्टेट का नाम सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर आप लोगों को सभी स्टेट्स के नेम देखने को मिल जाएंगे। स्टेट का नाम सिलेक्ट करने के बाद में यहाँ पर आपको अपने डिस्ट्रिक्ट का नाम सिलेक्ट कर लेना है और इसके बाद में आपको यहाँ पर अपने तहसील का नाम सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद में यहाँ पर आप लोगों को अपने विलेज का नाम सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर एड्रेस लाइन वन और लाइन टू, इसमें आप लोगों को अपनी स्ट्रीट का नाम, हाउस का नाम फिल कर देना है और अपने एरिया के पिन कोड को यहाँ पर एंटर कर देना है। इसके बाद में दोस्तों यहाँ पर आप लोगों को डेट ऑफ बर्थ को फिल करना है जो भी आपके आधार कार्ड में है। जेंडर आपको यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है।
और यहाँ पर आपको एक लॉगिन आईडी टाइप करनी है। चेक यूजर वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, अगर वो लॉगिन आईडी अवेलेबल होगी तो आपको यहाँ पर मिल जाएगी। और यहाँ पर आपको एक स्ट्रॉन्ग पासवर्ड क्रिएट कर लेना है। दोबारा से पासवर्ड टाइप करेंगे, वैलिडेशन मोड वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर आधार नंबर ही आपको सिलेक्ट रहने देना है। और इसके बाद में यहाँ पर आपको आधार नंबर एंटर करना है, मोबाइल नंबर यहाँ पर एंटर करेंगे और यहाँ पर आपको अपनी ईमेल आईडी को फिल कर देना है। सभी कुछ इन्फॉर्मेशन को फिल करने के बाद में यहाँ पर एक कैप्चा कोड दिखाई दे रहा है, इस कैप्चा कोड को सोल्व करके यहाँ पर फिल करना है। अगर कोई रिमार्क्स देना चाहते हैं तो दे सकते हैं, नहीं तो इसे खाली ही छोड़ देना है। और इसके बाद में यहाँ पर दोनों ही बॉक्सेस पर कुछ इस तरह से टिक लगाना है और सबमिट वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपका जो यूजर आईडी और पासवर्ड वगैरह है वो सक्सेसफुली क्रिएट हो जाएगा। इसके बाद में आप लोगों को इस पोर्टल में लॉगिन करना है। अब मैं आपको बता देता हूं कि लॉगिन कैसे करना है और आप लोगों को यहां पर एक new ration card के लिए अप्लाई कैसे करना है। तो दोबारा से आप लोग यहीं पर आ जाएंगे। अब आप तीन तरह से लॉगिन कर सकते हैं। आप चाहें तो अपने आधार नंबर से लॉगिन कर सकते हैं या फिर आपने अभी जो लॉगिन आईडी क्रिएट की है उसके माध्यम से लॉगिन कर सकते हैं और ration कार्ड नंबर से भी लॉगिन कर सकते हैं। तो हम यहाँ पर अपने आधार नंबर से लॉगिन करेंगे। यहाँ पर आधार नंबर एंटर करना है। जो कैप्चा कोड दिखाई दे रहा है इस कैप्चा कोड को सेम टू सेम यहाँ पर फिल करेंगे और जनरेट ओटीपी वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। अब आपके आधार कार्ड में जो भी मोबाइल नंबर लिंक है उस मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा। ओटीपी यहाँ पर फिल करना है और यहाँ पर यूज ओटीपी वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। और क्लिक करने के बाद में आपके सामने कुछ इस तरह से पेज आ जाएगा। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा कॉमन रजिस्ट्रेशन फैसिलिटी, तो आपको इसी वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करना है और यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा न्यू रजिस्ट्रेशन, तो न्यू रजिस्ट्रेशन वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करेंगे अब आपके सामने यहाँ पर स्टेट सेलेक्ट करने का ऑप्शन आएगा। सिलेक्ट वन वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर आप लोग देख सकते हो काफ़ी सारी स्टेट्स के नेम आपके सामने आ जाएंगे। अब आपकी जो भी इनमें से स्टेट है आपको अपनी स्टेट का नाम सिलेक्ट कर लेना है और स्टेट का नाम सिलेक्ट करने के बाद में सबमिट वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में यहाँ पर आपके सामने एक new ration card apply करने का पूरा फॉर्म आ जाएगा। सबसे पहले तो आपको यहाँ पर अपने ration कार्ड टाइप को सिलेक्ट करना है कि आप किस टाइप का ration कार्ड अप्लाई करना चाहते हैं। यहाँ पर अंत्योदय का ration कार्ड अप्लाई करना चाहते हैं या फिर प्रायोरिटी हाउस होल्ड, तो जो भी ration कार्ड आप अप्लाई करना चाहते हैं उसे सिलेक्ट करेंगे। यहाँ पर आपको बेनिफिशरी टाइप में राशन सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद में आप लोग जिसके भी नाम से ration कार्ड अप्लाई कर रहे हैं उसका एक पासपोर्ट साइज का फ़ोटो अपलोड करना है, जिसके लिए आपको यहाँ पर अपलोड न्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। जहाँ कहीं पर भी उसका फ़ोटो है उसको यहाँ पर अपलोड करना है, यानी कि यहाँ पर आपको अपने ration कार्ड के मुखिया का फ़ोटो अपलोड करना है। यहाँ पर आपको मुखिया के नेम को एंटर करना है, जो भी आधार कार्ड में नाम है सेम टू सेम नाम यहाँ पर फिल करेंगे। इसके बाद में यहाँ पर नेम इन लोकल लैंग्वेज, आपकी जो भी लोकल लैंग्वेज है उसमें एंटर करेंगे। अगर आपकी लोकल लैंग्वेज हिंदी है तो आपको हिंदी में फिल कर देना है।
यहाँ पर आपको जेंडर को सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद में यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ को इस कैलेंडर के माध्यम से सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर आपको उसकी माताजी का नाम इंग्लिश में फिल करना है और इसके बाद में लोकल लैंग्वेज में फिल करना है। इसी तरह से यहाँ पर आप लोगों को पिता का नाम इंग्लिश में फिल करना है और यहाँ पर लोकल लैंग्वेज में फिल कर देना है। मैरिटल स्टेटस आपको यहाँ पर बताना है और इसके बाद में यहाँ पर आपको नेशनैलिटी सिलेक्ट करना है, जिसमें कि आपको इंडिया ही सिलेक्ट कर लेना है, क्योंकि यहाँ पर आप इंडिया से ही ये वीडियो देख रहे होंगे। यहाँ पर आपको अपने मोबाइल नंबर को फिल करना है, ईमेल आईडी अगर है तो उसको यहाँ पर एंटर कर देना है। अब आपको यहाँ पर और भी अदर कुछ इन्फॉर्मेशन फिल करनी है, जैसे कि यहाँ पर आप लोगों को जनरल डिटेल फिल करनी है। अब जनरल डिटेल्स में आपको क्या करना है, सबसे पहले तो यहाँ पर अगर आपका वोटर आईडी कार्ड बना हुआ है तो आप उसकी डिटेल दे सकते हैं, नहीं तो आप इसे छोड़ भी सकते हैं। लेकिन अगर आपका मनरेगा जॉब कार्ड बना हुआ है तो आपको यहाँ पर इस वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करना है, नहीं बना है तो इसे अनटिक ही रहने देना है। इसके बाद में यहाँ पर आप लोगों को अपने आधार नंबर को एंटर कर देना है। कुछ नीचे की साइड में आएंगे, आपको प्रोफेशनल डिटेल्स को फिल करना है, जिसमें कि आपको ऑक्यूपेशन को सिलेक्ट कर लेना है कि आप क्या काम करते हैं। यहाँ पर काफ़ी प्रकार के काम आ जाएंगे, लेकिन इस लिस्ट में अगर आपका काम नहीं मिलता तो आप अदर वाले ऑप्शन को भी सिलेक्ट कर सकते हैं। आपकी इस काम से कितनी एनुअल इनकम होती है उस इनकम को रुपयों में यहाँ पर आपको फिल करना है। अब यहाँ पर अगर आपके पास में कोई भी ओल्ड ration कार्ड नंबर है तो डाल सकते हैं, नहीं तो इसे आपको खाली ही छोड़ देना है। इसके बाद में सभी कुछ इन्फॉर्मेशन फिल करने के बाद में सेव एंड कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है और इसके बाद में आपके सामने कुछ इस तरह से पेज आ जाएगा। अब आपको इस पेज में अपने एड्रेस को फिल करना है, जिसमें कि आपका स्टेट पहले से ही सिलेक्ट रहेगा। यहाँ पर आपको अपने डिस्ट्रिक्ट का नाम सिलेक्ट करना है। इसके बाद में यहाँ पर आपको अपनी तहसील का नाम सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर आपको अपने विलेज या फिर टाउन का नाम सिलेक्ट करना है। अब आपको यहाँ पर प्रेजेंट एड्रेस में अपने हाउस नंबर, हाउस नेम वगैरह को फिल करना है। यहाँ पर आप लोगों का अगर कोई भी लैंडमार्क है तो उसको यहाँ पर एंटर कर देना है। जो भी आपके एरिया का पिन कोड है उसे आपको यहाँ पर फिल करना है। अगर आपका प्रेजेंट एड्रेस और परमानेंट एड्रेस दोनों सेम ही है तो आपको इस वाले बॉक्स पर टिक लगा देना है, तो सेम एड्रेस ही यहाँ पर आ जाएगा। और एड्रेस की इन्फॉर्मेशन को फिल करने के बाद में आपको दोबारा से सेव एंड कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है और अब आपके सामने कुछ इस तरह से पेज आ जाएगा। अदर डिटेल का एक ऑप्शन आ जाएगा, जिसमें कि आपको अपनी कास्ट की कैटेगरी को सिलेक्ट करना है। तो इनमें से आप कौन सी कास्ट से आते हैं उसे आपको सिलेक्ट करना है। और कास्ट को सिलेक्ट करने के बाद में यहाँ पर आप लोगों को अपने कास्ट सर्टिफिकेट को भी अपलोड करना है। लेकिन अगर आप जनरल कैटेगरी से आते हैं तो आपको कास्ट सर्टिफिकेट अपलोड करने की कोई भी आवश्यकता नहीं पड़ेगी। इसके बाद में यहाँ पर आपको हाउस टाइप सिलेक्ट कर लेना है कि आप किस टाइप का हाउस है। इसके बाद में यहाँ पर आपको अपनी बैंक डिटेल को देना पड़ेगा। बैंक डिटेल में आप यहाँ पर अपने अकाउंट नंबर को देंगे। इसके बाद में यहाँ पर बैंक का नाम सिलेक्ट करेंगे, ब्रांच का नाम सिलेक्ट करेंगे और आईएफएससी कोड यहाँ पर एंटर करेंगे। इसके बाद में अगर आपके घर में एलपीजी गैस कनेक्शन है तो उसकी भी डिटेल फिल करेंगे, अगर नहीं है तो आपको इसे अनटिक ही रहने देना है। आपके घर में अगर बिजली का कनेक्शन है तो यहाँ पर आपको टिक लगाना है और उसकी भी इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पर फिल करनी है। लेकिन अगर लाइट कनेक्शन भी नहीं है तो आपको इसे भी अनटिक कर देना है।
कुछ नीचे की साइड में आएंगे, यहाँ पर अगर कोई भी व्यक्ति हैंडीकैप है तो उसकी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर फिल करेंगे। अगर कोई भी व्यक्ति ऐसा है जिसके अंदर कोई भी क्रिटिकल इलनेस है तो उसकी डिटेल भी यहाँ पर फिल करेंगे। लेकिन इनमें से कुछ भी नहीं है तो आपको इसे अनटिक ही रहने देना है। कुछ नीचे की साइड में आएंगे और सेव एंड कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद में अब आपकी फैमिली में जितने भी मेंबर हैं, आप लोग अपने ration card में जितने भी मेंबर ऐड करना चाहते हैं तो वो सारे मेंबर आप यहाँ से ऐड कर सकते हैं, जिसके लिए आपको यहाँ पर ऐड मेंबर का ऑप्शन मिल जाएगा। इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद में आप लोगों को यहाँ पर उस मेंबर की कंप्लीट डिटेल फिल करनी है। जो जो भी डिटेल आपने अपनी फिल की थी सेम डिटेल आपको यहाँ पर उस मेंबर की भी फिल करनी है। जैसे कि यहाँ पर नाम हो गया, आधार नंबर और उसका प्रोफेशनल, उसकी इनकम वगैरह क्या है, तो सभी कुछ इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पर फिल करनी है। और फिल करने के बाद में कुछ नीचे की साइड में आएंगे, सबमिट वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद में उस फैमिली मेंबर की जो डिटेल है वह यहाँ पर ऐड हो जाएगी। और जैसे ही उसकी डिटेल ऐड हो जाएगी यहाँ पर एक मेंबर आ जाएगा। उसी तरह से आपको दोबारा से ऐड मेंबर वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और बारी बारी से जितने भी मेंबर आप ऐड करना चाहते हैं उनकी डिटेल को फिल करके ऐड करते जाना है। और इसके बाद में आपको सेव एंड कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। अब क्लिक करने के बाद में आपके सामने कुछ इस तरह से पेज आ जाएगा। यहाँ पर आप लोगों को दो डॉक्यूमेंट्स की आवश्यकता पड़ेगी। सबसे पहला जो डॉक्यूमेंट है वो है आइडेंटिटी प्रूफ और दूसरा डॉक्यूमेंट है एड्रेस प्रूफ। अब आइडेंटिटी प्रूफ के लिए आप कौन-कौन से डॉक्यूमेंट दे सकते हैं, सिलेक्ट वन वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो, इनमें से आप लोग कोई भी एक डॉक्यूमेंट आइडेंटिटी प्रूफ के तौर पर दे सकते हो, जैसे कि बर्थ सर्टिफिकेट दे सकते हो, PAN card, passport, voter ID card और आधार कार्ड भी दे सकते हो। तो हमने यहाँ पर आधार कार्ड को सिलेक्ट कर लिया। इसी तरह से आप एड्रेस प्रूफ के लिए भी यहाँ पर काफ़ी सारे डॉक्यूमेंट दे सकते हो। तो हम यहाँ पर एड्रेस प्रूफ के लिए अपने वोटर आईडी कार्ड को देने वाले हैं, इसलिए हमने वोटर आईडी कार्ड सिलेक्ट कर लिया है। अब यहाँ पर आप लोगों को इनक्लोज्ड नंबर यानी कि आपने जो भी डॉक्यूमेंट सिलेक्ट किया है उस डॉक्यूमेंट का क्या नंबर है वो टाइप करेंगे, डॉक्यूमेंट इशू डेट टाइप करेंगे और यहाँ पर उस डॉक्यूमेंट का जो फोटो है वह अपलोड कर देना है। फोटो का जो मैक्सिमम साइज है वह यहाँ पर 200 के बी रहना चाहिए। दोनों ही डॉक्यूमेंट को अपलोड करने के बाद में आप लोगों को कुछ नीचे की साइड में आना है और सेव एंड कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। और इसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह से पेज आ जाएगा। यहाँ पर आपसे N F S A criteria details के बारे में पूछा जा रहा, तो यहाँ पर अगर आप जिसके भी नाम से ration card अप्लाई कर रहे हैं उसके पास में टेलीफोन या फिर मोबाइल नंबर है तो यहाँ पर आपको यस टाइप कर देना है। इसी तरह से यहाँ पर अगर हाउस होल्ड के पास में कंप्यूटर या फिर लैपटॉप है तो यहाँ पर आपको यस टाइप कर देना है। इसके बाद में यहाँ पर आप सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट अपलोड करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, नहीं तो आपको इन्हें ऐसे ही छोड़ देना है। और इसके बाद में आपको सेव एंड कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पर आपकी फाइनल डिटेल आ जाएगी, जिसमें कि आपकी स्टेट का नाम, डिस्ट्रिक्ट का नाम और आपके तहसील का नाम आ जाएगा। अब आपको यहाँ पर अपने कोटेदार का नाम सेलेक्ट कर लेना है। जैसे ही क्लिक करेंगे पूरी लिस्ट आ जाएगी। आपके नज़दीक में जो भी राशन की दुकान है उसी दुकान को आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। कुछ नीचे की साइड में आपको आना है, यहाँ पर आप लोगों को कंसेंट देना है और सेव वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। जैसे ही आप सेव वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे आपका जो ration card है वही यहाँ से अप्लाई हो जाता है। और ration card apply होने के बाद में आपको कुछ दिनों तक वेट करना है। इसके बाद में आपका जो ration card है वह बनकर तैयार हो जाता है और आप लोग ऑनलाइन ही इसे डाउनलोड भी कर सकते हैं। चलिए अब मैं आपको बता देता हूँ कि आप अपने ration card का स्टेटस किस तरह से चेक कर सकते हैं। तो ration card का स्टेटस चेक करने के लिए आपको ऊपर की साइड में आना है और यहाँ पर आप लोगों को एक ऑप्शन देखने को मिलेगा रजिस्ट्रेशन स्टेटस। आपको इस वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह से पेज आ जाएगा और यहीं पर आपके ration card का कंप्लीट स्टेटस देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर आपको काफ़ी सारे ऑप्शन देखने को मिलेंगे, जैसे कि approved application, draft application, pending for approval और रिजेक्टेड एप्लीकेशन। तो यहाँ पर हम पेंडिंग फॉर अप्रूवल वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। हमने ration card के लिए अप्लाई किया है, लेकिन अभी आप देख सकते हो यहाँ पर पेंडिंग दिखा रहा है और जब तक ये पेंडिंग हट नहीं जाता, अप्रूव नहीं हो जाता है, तब तक आपका जो ration card है वह मान्य नहीं होगा, ration card नहीं बनेगा। और साथ ही आपको यहाँ पर एक एप्लीकेशन नंबर भी देखने को मिल जाता है और इसी के साथ में स्कीम का नाम देखने को मिल जाता है, एप्लीकेंट का नाम भी देखने को मिल जाता है। जिस भी दिन आपने ration card apply किया होगा वो डेट भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। सो इस तरह से आप लोग अपने ration कार्ड का स्टेटस भी यहीं से चेक कर सकते हैं कि अप्रूव हुआ है या फिर नहीं हुआ है। तो इस तरह से आप लोग घर बैठे ही एक new ration card के लिए ऑनलाइन ही अप्लाई कर सकते हैं।